हेलो my YouTube family, कैसे हैं आप सभी? गुड इवनिंग बोलो या गुड आफ्टरनून बोलो, ये दोपहर के, मुझे लग रहा है दोपहर का या दोपहर के बाद का समय, जहाँ मेरा लास्ट वीडियो आपने देखा ख़त्म हुआ, वहीं से फिर ये शुरू हो जाता है। और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे इसी तरीके से वीडियो ब्लॉग देखने के लिए। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि नेक्स्ट वीडियो आने वाला है, किचन से शुरू होने वाला है, तो यहाँ मैं अभी लगी हुई हूँ किचन में। और हाँ, मेरे कुछ सब्सक्राइबर्स हैं जो मुझे बहुत प्यार करते हैं, जो मुझे दिल से चाहते हैं, तो वो लोग बोलती हैं दीदी आप थोड़ा बड़ा वीडियो बनाया करो, छोटे वीडियो होते हैं आपके। तो डियर, इतना जितना बड़ा मैं बना रही हूँ उतना भी तो बहुत कम लोग हैं जो पूरा देखते हैं। इसमें भी दो से तीन मिनट का वॉच टाइम मिलता है, इस वजह से थोड़ा बड़ा नहीं बनाती हूँ। वीडियो तो बहुत बड़ा होता है, लेकिन इसको स्पीड में कर देती हूँ इस वजह से कि जित इतना टाइम हर किसी के पास नहीं होता देखने का। तो जो भी सामान था यहाँ पे सारा मैं देख रही थी कि क्या क्या है, और ज़्यादातर ना पॉलीथीन थी, तो जितनी भी ख़राब पॉलीथीन है सारी मैं भर के इस थैले में रख दूँगी फेंकने के लिए। और ये बाल्टी को खाली कर लिया, जिस बाल्टी में अधिकतर आप देखते थे कि मेरा सामान रहता था, क्योंकि इसको मुझे ड्रम में डालना है तो इस वजह से। और यहाँ पे सारी चीज़ें मैंने देख ली हैं कि क्या क्या मुझे रखना है। और ये है हमारा साइकिल, जो हम सोचे थे इसको ड्रम में रख देंगे, तो लेकिन ये मुझे लग रहा है शायद थोड़ा सा बड़ा हो जा रहा है ड्रम से, तो ड्रम में तो ऐसे नहीं आएगा। और ये देखिए मेरा ड्रम बिल्कुल सूख चुका है एकदम से, आप देख ही सकते हो कितना अंदर से मैंने उस दिन साफ़ किया था ना इसको रगड़ रगड़ के। तो यहाँ पे जितने भी पर्दे थे वो सारे धुल के सूख गए हैं। और मैं यहाँ बैठी थी थोड़ा सा ना आज वो देख रही थी वोटिंग, जो मतलब ये दस तारीख का वीडियो है जिस दिन यूपी के चुनावों की वो हुई थी, योगी जी जीते थे। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे ये साइकिल को खोल रहे हैं, क्योंकि साइकिल की न तो पैकिंग बन पा रही है और न पैकिंग मतलब न उसमें ड्रम में आ रही है, तो इसको ऐसे खोल के और फिर इसकी हम पैकिंग बना देंगे। और ये ड्रम में ना बहुत ज़्यादा जगह घेर रही है, तो ड्रम में इसको नहीं रखना है। और ये रात के टाइम था, और इसके बाद मैं आपको मिलूँगी नेक्स्ट डे।
यूट्यूब फैमिली कैसे हैं आप सभी? और अभी देखिए आटा लगा दिया है, सब्ज़ी इसमें बन गई है और खीरा भी काट के रख दिया, मतलब लगभग खाने की मैंने तैयारी पूरी कर दी है। और अभी टाइम हो रहा है साढ़े ग्यारह बजे हुए हैं और ये गए हैं दिव्या और दिव्या के पापा गए हैं इसका रिजल्ट लेने के लिए। आज दिव्या का रिजल्ट है, तो काम ज़्यादा होने की वजह से मैं नहीं जा पाई। वैसे तो मैं जाती क्योंकि आज लास्ट डे है उसका स्कूल में, इसी स्कूल से, तो फिर अभी तो घर जाके उसका होगा। और ब्लॉगिंग का कुछ नहीं पता चल रहा है, कहाँ से शुरू करूँ, कहाँ से ख़त्म करूँ, कहाँ से दिखाऊँ। काम उतना ज़्यादा हो जा रहा है, बहुत ज़्यादा, लेकिन एक एक चीज़ मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। तो ये देखिए, ये जो टीवी वाला हमारा वो है ना, टीवी के ऊपर का जो कार्टून था, उसको इन्होंने इस तरीके से बोरे में सिल दिया, जिससे कि और थोड़ा सा प्रोटेक्ट हो जाएगा टीवी, जो एलसीडी हम लेके जाएंगे, एलईडी, तो वो गिरेगी नहीं। और ये रहा ड्रम जो मैंने कल आपको दिखाया ही था, धो दिया। और इसमें ना इन्होंने ये साइकिल डाल दी है, लेकिन मैं इस साइकिल को निकालूंगी क्योंकि साइकिल ना ज़्यादा स्पेस इसमें घिर जा रहा है, जिससे कि फिर इसमें और बाकी का सामान नहीं आएगा। और देखती हूँ।
तो बाथरूम की जितनी भी बाल्टी वगैरह, टब वगैरह है, सारा ये धो के सुखा दिया है क्योंकि इनको इस ड्राम में डालूँगी। और आज मुझे ये ड्राम वाली पैकिंग पूरी करनी है क्योंकि कल सुबह सुबह में ये छोड़ के आएँगे। और खाना ना, खाना मैंने लगभग इसलिए देखिए बना लिया। अभी जितने भी डिब्बे हैं ना, जैसे नमक, मिर्ची, हल्दी, ये सारा डिब्बा इनमें से मैं थोड़ा थोड़ा करके पेपर में निकाल लूँगी और बाकी का सारा डिब्बा ड्रम में जाएगा इस वजह से खाने के लिए। और जितने भी बर्तन वगैरह है, क्योंकि आज आधा सा सामान हमारा कल सुबह में जल्दी निकल जाएगा तो आज ये सारा कुछ करना है। इसीलिए मैंने थोड़ा जल्दी जल्दी किया और कपड़े वगैरह तो मैं दो तीन दिन से लगातार, कई दिन से धो रही थी, दो तीन दिन से नहीं तो कपड़े तो मेरे पूरे धुल चुके हैं, कपड़े तो कुछ ज़्यादा नहीं है धोने के लिए और बर्तन भी चले जाएँगे। और देखिए देखिए टेम्परेरी जुगाड़ पर्दे का, इस तरीके से बेडशीट डाल दी है इस पर क्योंकि पर्दे रख दिए बेडशीट तो वैसे भी हमें साथ चाहिएगी ले जाने के लिए रास्ते में तो बेडशीट तो रखनी पड़ेगी, पर्दे वगैरह भी चले जाएँगे। और अभी मैंने कुछ भी नहीं खाया है, बस चाय पिए, फटाफट से खाना बनाने लग गई थी। और आज किया है हेयर वॉश, आज शुक्रवार है, लेकिन वैसे अभी मेरा दो तीन दिन शुक्रवार, शनिवार, संडे संडे की शायद एकादशी है, जो आंवले वाली एकादशी होती है, उसको भी मेरा व्रत रहेगा, फिर मंडे को भी फास्ट रहेगा, और उसके नेक्स्ट डे तो हमें बहुत जल्दी में सुबह जाना ही जाना है। तो देखिए मशीन की भी ना कितने अच्छे से पैकिंग की आपको दिखाती हूँ मैं, ये देखिए। मशीन को इतने अच्छे से पैक कर दिया इन्होंने। पैकिंग ये बहुत अच्छे तरीके से करते हैं, ये चीज़ है। और जो कपड़े मैंने रखे हैं, देखूँगी अगर टाइम मिलता है, जो हम लोग पहन के जाएँगे, उन पर प्रेस लगा दूँगी, क्योंकि फिर प्रेस भी रख देंगे। और ये सब में ना बहुत मुश्किल होती है, बहुत ज़्यादा। रहने में तीन साल ऐसे ही निकल गए, पता नहीं चला, लेकिन अभी जाने में इतना मुश्किल हो रहा है कि बहुत ज़्यादा सांस लेने की फुर्सत नहीं मिल रही, बस ये समझ लीजिए। और बातें बहुत सारी हो गई, बहुत सारा टाइम मैंने आपका खींच लिया, मैं बाद में आपसे वीडियो शेयर करती हूँ जब पैकिंग वगैरह करेंगे।
तो ये था हमारा आज का दोपहर वाला खाना, जो कि आलू और सोयाबीन की बड़ी की सब्ज़ी थी और खीरा काट लिया था मैंने और ये दाल रखी हुई थी तो उसको आटे में मिक्स करके उसके मैंने परांठे बना दिए। और यहाँ पे मैं साफ़ कर रही हूँ बोतल पेप्सी का बोतल सरफ डाल के डाल के कर रही हूँ क्योंकि इनमें ना थोड़ा सा स्मेल जैसी आ रही है पेप्सी की। और क्योंकि एक पानी के लिए हो जाएगा रास्ते के लिए और कुछ मेरे पास रिफाइंड ऑयल है तो उसको भर दूँगी एक में। और आज मैं सारा किचन खाली करके सारा पैक कर दूँगी क्योंकि आज कल सुबह में जल्दी सा, सामान जाएगा तो फिर रात तक मुझे ये सारा पैक कर देना इस वजह से मैं लगी हुई हूँ। तो यहाँ पे मैंने देखिए बोतलों को साफ़ कर दिया है और फिर ले लिया है मैंने यहाँ पे गैस चूल्हा। और थोड़ा सा बच्चे ना <laughs> परेशान कर रहे थे तो मैं बच्चों से कुछ चिल्ला रही थी। और इसको अच्छे से मुझे गैस चूल्हे को मैं धो लूँगी सरफ से और इसको सुखा दूँगी क्योंकि हमें इसको ना बॉक्स में पैक कर देंगे गैस चूल्हे को, जिससे कि इसका अलग से पैकिंग नहीं बनाना पड़ेगा।
और ये देखिए, ये ड्रम में मैंने सबसे पहले नीचे रख दी है। पहले टब जो मैं कपड़े धोती थी, उसके बाद फिर मैंने, मेरे पास ये पाँच बाल्टियाँ हैं। पाँचों बाल्टियों को एक दूसरे में अरेंज करके रख दिया और फिर बाद में रखूँगी जितने भी सारे ये किचन के डिब्बे हैं, इनको और बच्चों की दो चेयर हैं, उनको रखना है और अच्छी तरीके से अरेंज करके।
अभी बज गए देखिए शाम के सवा सात और मैंने सारा सामान रखा था यहाँ पे जमा करके। मैंने सोचा ये आ जाएँगे तो हम दोनों एक दूसरा होता है ना, ये दूसरे की समझ से थोड़ा सा सही से इसमें सेट कर लेंगे ड्रम में। लेकिन अभी तक ये आए नहीं है, कुछ काम से इनको बाहर जाना पड़ गया। और एक बॉक्स में देखिए मैंने सामान यहाँ पे बिल्कुल सेट कर लिया, आपको दिखा देती हूँ एक बार। सारी चीज़ें आप सभी के साथ में शेयर कर रही हूँ। तो ये देखिए, ये वाला मैंने पूरा लगभग पैक कर दिया है और सुबह अभी जब तक मैं खाना बना लेती हूँ, ये आएँगे तब तक, फिर उसके बाद सुबह तो निकलना ही है इस सामान को तो पहले खाना बना लेती हूँ।
और ये देखिए खाना तो मुझे नहीं बनाना पड़ा, ये आज बाहर से मंगा लिए खाना। तो ये है कढ़ाई पनीर था जो बच्चे खा रहे थे और तंदूरी रोटी और ये था चिल्ली पनीर। तो ये थोड़ी सी टेंशन मेरी आज शाम की कम हो गई। वैसे मैंने नहीं बोला था, मैंने इनसे मना भी किया था, बस इनका मन था। तो ये है हमारी रोटी तो खाना पीना तो अभी हो जाएगा, फिर इसके बाद फिर से काम करना है, काम नहीं ख़त्म हो रहा है बिल्कुल भी।
अच्छा लग रहा है? अच्छा लग रहा है? हेलो हेलो कर दो। हेलो, हाथ अलग।
तो देखिए खाना पीना खाने के बाद ये अरेंज कर दिया है कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं। नीचे मैंने आपको दिखाया था, उसके बाद फिर ये चेयर डाल दी और चेयर आसपास में जितनी भी जगह थी उसमें सारे डिब्बे छोटे बड़े जिस तरीके से आ सकें मैंने उस तरीके से लगा दिए हैं। और अब बाकी के बस इसमें जितने भी बर्तन आ जाएँगे उतने बर्तन रख देंगे और अच्छे तरीके से अरेंज करके इसमें काफ़ी सारा सामान आ गया और इसका हमारा सामान इस तरीके से इसमें सेफली पहुँच भी जाएगा, जैसे कोई भी सामान है टूटेगा फूटेगा नहीं। और सारा सामान मैंने अच्छे से चेक किया है, जो डिब्बे मुझे लग रहा था कि अगर खुल सकते हैं जैसे स्लिप वगैरह ढक्कन हो सकते हैं तो उन डिब्बों को फिर मैंने नीचे डाले हैं तो पॉलीथिन में बांधा है। और एक मुझे कमेंट आया था कि आप ये पार्सल कर रहे हैं तो इसका रेट वेट और सब कुछ बताना। अगर आपको ये चीज़ मुझे पूछनी है, मतलब अगर आप लोग चाहते हो तो मैं नेक्स्ट वीडियो में ये क्वेश्चन का जवाब दे दूँगी कि हमें ये सब सामान भेजने में कितना खर्चा आया, क्या-क्या हुआ, वो सारा मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूँगी। तो यहाँ पर देखिए बच्चे मेरी हेल्प कर रहे हैं, बच्चे काफ़ी हेल्प करा देते हैं। और ये वीडियो ना जो आप देख रहे हो थोड़ा-थोड़ा करके मैंने तीन दिन का बनाया है, क्योंकि आप समझ ही सकते हो कि काम इस टाइम कितना हो जा रहा है। आ, मैं बता नहीं सकती हूँ, और बीच में फिर ब्लॉग बनाना एडिट करना बहुत मुश्किल हो रहा है। तो ये देखिए अभी हो गई है नेक्स्ट सुबह और इस ड्रम को हमने इस तरीके से सिल दिया है। वैसे कोई ज़रूरी नहीं था, लेकिन थोड़ा सा और सेफ्टी इसकी हो गई है।
तो बस अभी ये सामान यहाँ से निकलने वाला है और आधे से ज़्यादा मेरा सामान निकल जाएगा, घर खाली थोड़ा सा हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे गाड़ी आ गई है सामान लेने के लिए और ये सामान <clears throat> इस रेलवे स्टेशन पहुँचा के आ जाएँगे, जो मैंने बताई दिया कि आपको क्या क्या जा रहा है। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट एक अच्छे से वीडियो ब्लॉग के साथ में। और अभी तो इसी घर के वीडियो आपको मिल रहे हैं तो अगर ब्लॉग अच्छा लगा है तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.